नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kahani Unbox पर। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मुंशी प्रेमचंद की कहानी रसिक सम्पादक। आइए फिर सुनते हैं कहानी। नवरस के संपादक पंडित चोखेलाल शर्मा की धर्मपत्नी का जब से देहांत हुआ है, उनको स्त्रियों से विशेष अनुराग हो गया है और रसिकता की मात्रा भी कुछ बढ़ गई है। पुरुषों के अच्छे अच्छे लेख रद्दी में डाल दिए जाते हैं, पर देवियों के लेख कैसे भी हों उनको तुरंत ही स्वीकार कर लिया जाता है और कई बार लेख की रसीद के साथ लेख की प्रशंसा कुछ इन शब्दों में की जाती है। आपका लेख पढ़कर दिल थाम कर रह गया, अतीत जीवन आंखों के सामने मूर्तिवान हो गया, अथवा आपके भाव साहित्य सागर के उज्जवल रतन हैं जिनकी चमक कभी कम ना होगी। और कविताएं तो हृदय की हिलोरें, विश्व वीणा की अमर तान, अनंता की मधुर वेदना, निशा का नीरव गान होती थी। प्रशंसा के साथ मिलने की अभिलाषा भी प्रकट की जाती थी। यदि आप कभी इधर से गुजरे तो मुझे ना भूलिएगा। जिसने ऐसी कविता की सृष्टि की है उसके दर्शन का सौभाग्य मुझे मिला तो मैं अपने आप को धन्य मानूंगा। लेखिकाएं अनुराग में प्रोत्साहन से भरे हुए पत्र पाकर फूली ना समाती। जो लेख अभागे भिक्षु की भांति कितनी ही पत्र पत्रिकाओं के द्वार से निराश लौटाए थे, उनका यहाँ इतना आदर। पहली बार ही ऐसा संपादक जन्मा है जो गुणों का पारखी है, और सभी संपादक घमंडी हैं, अपने आगे किसी को समझते ही नहीं है। जरा सी संपादकी क्या मिल गई, मानो कोई राज्य मिल गया। संपादकों को कहीं सरकारी पद मिल जाए तो अंधेर मचा दे, वह तो कहो सरकार इन्हें पूछती ही नहीं। उसने बहुत अच्छा किया जो ऑर्डिनेंस पास कर दिए और स्त्रियों से द्वेष करो, यह भी उसी का दंड है। यह भी संपादक ही हैं, कोई घास नहीं छीलते, और संपादक भी एक जगत विख्यात पत्र के। नवरस सब पत्रों में राजा है। चोखेलाल जी के पत्र की ग्राहक संख्या बड़ी तेजी से बढ़ने लगी। हर डाक से धन्यवादों की एक बाढ़ सी आ जाती और लेखिकाओं में उनकी पूजा होने लगी। ब्याह, गोना, मुंडन, छेदन, जन्म, मरण के समाचार आने लगे। कोई आशीर्वाद मांगती, कोई उनके मुख से सांत्वना के दो शब्द सुनने की अभिलाषा करती, कोई उनसे घरेलू संकटों में परामर्श पूछती और महीनों में दस पांच महिलाएं उन्हें दर्शन भी दे जाती। शर्मा जी उनकी अवाई का तार या पत्र पाते ही स्टेशन पर जाकर उनका स्वागत करते, बड़े आग्रह से उन्हें एकाध दिन ठहराते, उनकी खूब खातिर करते। सिनेमा के फ्री पास मिले हुए थे ही, खूब सिनेमा दिखाते। महिलाएं उनके सद्भाव से मुग्ध होकर विदा होती। मशहूर तो यहाँ तक कि शर्मा जी का कई लेखकों से बहुत ही घनिष्ठ संबंध हो गया है, लेकिन इस विषय में हम निश्चयपूर्वक कुछ नहीं कह सकते। हम तो इतना जानते हैं कि जो देवियां एक बार यहाँ आ जाती हैं वह शर्मा जी की भक्त हो जाती हैं। बेचारा साहित्य की कुटिया का तपस्वी है। अपने विधुर जीवन की निराशाओं को अपने अंतस्थल में संचित रखकर मूक वेदना में प्रेम माधुर्य का रसपान कर रहा है। संपादक जी के जीवन में जो कमी आ गई थी उसकी कुछ पूर्ति करना महिलाओं ने अपना धर्म सा मान लिया। उनके भरे हुए भंडार में से अगर एक भूखे प्राणी को थोड़ी सी मिठाई दी जा सके तो उससे भंडार की शोभा है। कोई देवी पार्सल से अचार भेज देती, कोई लड्डू। एक ने पूजा का ऊनी आसन अपने हाथों बनाकर भेज दिया। एक देवी महीने में एक बार आकर उनके कपड़ों की मरम्मत कर देती थी। दूसरी देवी महीने में दो तीन बार आकर उन्हें अच्छी अच्छी चीज़ें बनाकर खिला जाती थी। अब वह किसी एक के ना होकर सबके हो गए थे। स्त्रियों के अधिकारों का उनसे बड़ा रक्षक शायद ही कोई मिले। पुरुषों से तो शर्मा जी को हमेशा ही तीव्र आलोचना ही मिलती थी। श्रद्धा में सहानुभूति का आनंद तो उन्होंने स्त्रियों में ही पाया। एक दिन संपादक जी को एक ऐसी कविता मिली जिसमें लेखिका ने अपने उग्र प्रेम का रूप दिखाया था। अन्य संपादक उसे अश्लील कहते, लेकिन चोखेलाल इधर बहुत उदार हो गए थे। कविता इतने सुंदर अक्षरों में लिखी थी, लेखिका का नाम इतना मोहक था कि संपादक जी के सामने उसका एक कल्पना चित्र सा आकर खड़ा हो गया। भावुक प्रकृति, कोमल गात, याचना भरे नेत्र, बिंब अधर, चंपई रंग, अंग अंग में चपलता भरी हुई, पहले गोंद की तरह शुष्क और कठोर, आर्द्र होते ही चिपक जाने वाली। उन्होंने कविता को दो तीन बार पढ़ा और हर बार उनके मन में सनसनी दौड़ी। क्या तुम समझते हो मुझे छोड़कर भाग जाओगे? भाग सकोगे? मैं तुम्हारे गले में हाथ डाल दूंगी, मैं तुम्हारे कमर में करपाश कस दूंगी, मैं तुम्हारा पांव पकड़कर रोक लूंगी, तब उस पर सिर रख दूंगी। क्या तुम समझते हो मुझे छोड़कर भाग जाओगे? छोड़ सकोगे? मैं तुम्हारे अधरों पर अपने कोपल चिपका दूंगी। उस प्याले में जो मादक सुधा है उसे पीकर तुम मस्त हो जाओगे और मेरे पैरों पर सिर रख दोगे। क्या तुम समझते हो मुझे छोड़कर भाग जाओगे? कामाक्षी। शर्मा जी को हर बार इस कविता में एक नया रस मिलता था। उन्होंने उसी क्षण कामाक्षी देवी के नाम यह पत्र लिखा। आपकी कविता पढ़कर मैं नहीं कह सकता मेरे चित्त की क्या दशा हुई। हृदय में एक ऐसी तृष्णा जाग उठी है जो मुझे भस्म किए डालती है। नहीं जानता इसे कैसे शांत करूं। बस यही आशा है कि इसको शीतल करने वाली सुधा भी वहीं मिलेगी जहां से यह तृष्णा मिली है। मन मतंग की भांति जंजीर तोड़ाकर भाग जाना चाहता है। जिस हृदय से यह भाव निकले हैं उसमें प्रेम का कितना अक्षय भंडार है। उस प्रेम का जो अपने को समर्पित कर देने में ही आनंद पाता है। मैं आपसे सत्य कहता हूँ, ऐसी कविता मैंने आज तक नहीं पढ़ी थी और इसने मेरे अंदर जो तूफान उठा दिया है वह मेरी विधुर शांत को छिन्न भिन्न किए डालता है। आपने एक गरीब की फूस की झोपड़ी में आग लगा दी है, लेकिन मन यह स्वीकार नहीं करता कि यह केवल विनोद क्रीड़ा है। इन शब्दों में मुझे एक ऐसा हृदय छिपा हुआ ज्ञात होता है जिसमें प्रेम की वेदना सही है, जो लालसा की आग में तपा है। मैं इसे अपना परम सौभाग्य समझूंगा यदि आपके दर्शन का सौभाग्य पा सका।
सप्रेम। तीसरे ही दिन उत्तर आ गया। कामाक्षी ने बड़े भावुकतापूर्ण शब्दों में कृतज्ञता प्रकट की थी और अपने आने की तिथि बताई थी। आज कामाक्षी का शुभागमन है। शर्मा जी ने प्रातःकाल हजामत बनवाई, साबुन और बेसन से स्नान किया, महीन खद्दर की धोती, कोकटी का ढीला चुन्नटदार कुर्ता, मलाई के रंग की रेशमी चादर। इस ठाठ से आकर कार्यालय में बैठे तो सारा दफ्तर गमक उठा। दफ्तर की भी खूब सफाई करा दी गई। बरामदे में गमले रखवा दिए गए थे, मेज पर गुलदस्ते सजा दिए गए थे। गाड़ी नौ बजे आती है, अभी साढ़े आठ है, साढ़े नौ बजे तक यहाँ आ जाएगी। इस परेशानी में कोई काम नहीं हो रहा है। बार बार घड़ी की ओर ताकते हैं, फिर आईने में अपनी सूरत देखकर कमरे में टहलने लगते हैं। मूछों में दो चार बाल पके हुए नजर आ रहे हैं। उन्हें उखाड़ फेंकने का इस समय कोई साधन नहीं है। कोई हर्ज नहीं, इससे रंग कुछ और ज़्यादा चमकेगा। प्रेम जब श्रद्धा के साथ आता है तब वह ऐसा मेहमान हो जाता है जो उपहार लेकर आता हो। युवकों का प्रेम खर्चीला वस्तु है, लेकिन महात्माओं या महात्मापन के समीप पहुंचे हुए लोगों को प्रेम उल्टे और कुछ ले आता है। युवक जो रंग बहुमूल्य उपहारों से जमाता है, यह महात्मा या अर्ध महात्मा लोग केवल आशीर्वाद से जमा लेते हैं। ठीक साढ़े नौ बजे चपरासी ने आकर एक कार्ड दिया, लिखा था कामाक्षी। शर्मा जी ने उसे देवी जी को लाने की अनुमति देकर एक बार फिर आईने में अपनी सूरत देखी और एक मोटी सी पुस्तक पढ़ने लगे, मानो स्वाध्याय में तन्मय हो गए हैं। एक क्षण में देवी जी ने कमरे में कदम रखा। शर्मा जी को उनके आने की खबर ना हुई। देवी जी डरते डरते समीप आ गई। तब शर्मा जी ने चौंक कर सिर उठाया, मानो समाधि से जाग पड़े हो, और खड़े होकर देवी जी का स्वागत किया। मगर यह वह मूर्ति ना थी जिसकी उन्होंने कल्पना कर रखी थी। एक काली मोटी अधेड़ चंचल औरत थी जो शर्मा जी को इस तरह घूर रही थी मानो उन्हें पी जाएगी। शर्मा जी का सारा उत्साह, सारा अनुराग ठंडा पड़ गया। वह सारी मन की मिठाइयाँ जो वह महीनों से खा रहे थे, पेट में शूल की भांति चुभने लगी। कुछ कहते सुनते ना बना, केवल इतना बोले, संपादकों का जीवन बिल्कुल पशुओं का जीवन है। सिर उठाने का समय नहीं मिलता। उस पर कार्य अधिक होने से मेरा स्वास्थ्य भी बिगड़ रहा है। रात से ही सिर दर्द से बेचैन हूँ। आपकी क्या खातिर करूँ? कामाक्षी देवी के हाथ में एक बड़ा सा पुलिंदा था। उसे मेज पर पटक कर रुमाल से मुंह पोंछकर मधुर स्वर में बोली, यह आपने तो बड़ी बुरी खबर सुनाई। मैं तो एक सहेली से मिलने जा रही थी, सोचा रास्ते में आपके दर्शन करती चलूं, लेकिन जब आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो मुझे यहाँ कुछ दिन रहकर आपका स्वास्थ्य सुधारना पड़ेगा। मैं आपके संपादन कार्य में भी आपकी मदद करूंगी।
आपका स्वास्थ्य स्त्री जाति के लिए बड़े महत्व की वस्तु है। आपको इस दशा में छोड़कर मैं अब जा नहीं सकती। शर्मा जी को ऐसा जान पड़ा जैसे उनका खून रुक गया है, नाड़ी छूटी जा रही है। उस चुड़ैल के साथ रहकर तो जीवन ही नरक हो जाएगा। चली है कविता करने, और कविता भी कैसी, अश्लीलता में डूबी हुई। अश्लील तो है ही, बिल्कुल सड़ी हुई गंदी। एक सुंदर युवती की कलम से वह कविता काम बाण थी, इस डायन की कलम से तो वह परनाले का कीचड़ है। मैं कहता हूँ इसे ऐसी कविता लिखने का अधिकार ही क्या है? यह क्यों ऐसी कविता लिखती है? क्यों नहीं किसी कोने में बैठ के राम भजन करती? आप पूछती हैं मुझे छोड़कर भाग सकोगे? मैं कहता हूँ आपके पास कोई आएगा ही क्यों? दूर से ही देखकर लंबा हो जाएगा। कविता क्या है जिसका ना सिर ना पैर, मात्राओं तक का तो इसे ज्ञान नहीं है, और कविता करती है। कविता अगर इस काया में निवास कर सकती है तो फिर गधा भी गा सकता है, ऊँट भी नाच सकता है। इस रांड को इतना भी नहीं मालूम कि कविता करने के लिए रूप और यौवन चाहिए, नज़ाकत चाहिए, नफासत चाहिए। भूतनी सी तो आपकी सूरत है, रात को कोई देख ले तो डर जाए, और आप उत्तेजक कविता लिखती हैं। कोई कितना ही भूखा हो क्या गोबर खा लेगा? और चुड़ैल इतना बड़ा पोथा लेती आई है, इसमें भी वही परनाले का गंदा कीचड़ होगा। उस मोटी पुस्तक की ओर देखते हुए बोले, नहीं नहीं, मैं आपको कष्ट नहीं देना चाहता, वह ऐसी कोई बात नहीं है। दो चार दिन के विश्राम से ठीक हो जाएगा। आपकी सहेली आपकी प्रतीक्षा करती होगी। आप तो महाशय जी संकोच कर रहे हैं, मैं दस पाँच दिन के बाद भी चली जाऊंगी तो कोई हानि ना होगी। इसकी कोई आवश्यकता नहीं है देवी जी। आपके मुंह पर तो आपकी प्रशंसा करना खुशामद होगी, पर जो सज्जनता मैंने आप में देखी है वह कहीं नहीं पाई। आप पहले महानुभाव हैं जिन्होंने मेरी रचना का आदर किया, नहीं तो मैं निराश ही हो चुकी थी। आपके प्रोत्साहन का यह शुभ फल है कि मैंने इतनी कविताएं रच डाली। आप इनमें से जो चाहे रख ले। मैंने एक ड्रामा भी लिखना शुरू कर दिया है, उसे भी शीघ्र ही आपकी सेवा में भेजूंगी। कहिए तो दो चार कविताएं सुनाऊं? ऐसा अवसर मुझे फिर कब मिलेगा? यह तो नहीं जानती कि कविताएं कैसी हैं, पर आप सुनकर प्रसन्न होंगे, बिल्कुल उसी रंग की हैं। उसने अनुमति की प्रतीक्षा ना की, तुरंत पोथा खोलकर एक कविता सुनाने लगी। शर्मा जी को ऐसा मालूम होने लगा जैसे कोई भिगो भिगो कर जूते मार रहा है। कई बार उन्हें मतली आ गई, जैसे एक हजार गधे कानों के पास खड़े अपना स्वर अलाप रहे हों। कामाक्षी के स्वर में कोयल का माधुर्य था, पर शर्मा जी को इस समय वह भी अप्रिय लग रहा था। सिर में सचमुच दर्द होने लगा। वह गधी टलेगी भी या यूं ही बैठी सिर खाती रहेगी। इसे मेरे चेहरे से भी मेरे मनोभावों का ज्ञान नहीं हो रहा है, उस पर आप कविता करने वाली हैं।
इस मुंह से तो महादेवी या सुभद्रा कुमारी की कविताएं भी घृणा ही उत्पन्न करेंगी। आखिर ना रहा गया तो बोले, आपकी रचनाओं का क्या कहना, आप यह संग्रह यहीं छोड़ जाएं, मैं अवकाश में पढ़ूंगा, इस समय तो बहुत सा काम है। कामाक्षी ने दया दिखाकर कहा, आप इतना कमजोर स्वास्थ्य होने पर भी इतने व्यस्त रहते हैं, मुझे आप पर दया आती है, आपकी कृपा है, आपको कल अवकाश रहेगा, जरा मैं अपना ड्रामा सुनाना चाहती थी। खेद है कल मुझे जरा प्रयाग जाना है, तो मैं भी आपके साथ चलूँ, गाड़ी में सुनाती चलूँगी। कुछ निश्चय नहीं है किस गाड़ी से जाऊँ, आप लौटेंगे कब तक यह भी निश्चय नहीं है। और टेलीफोन पर जाकर बोले, हेलो नंबर 77। कामाक्षी ने आधे घंटे तक उनका इंतज़ार किया, मगर शर्मा जी एक सज्जन से ऐसे महत्व की बातें कर रहे थे जिसका अंत ही होने ना पाता था। निराश होकर कामाक्षी देवी विदा हुई और शीघ्र ही फिर आने का वादा कर गई। शर्मा जी ने आराम से सांस ली और उस पोथे को उठाकर रद्दी में डाल दिया और जले हुए दिल से आप ही आप कहा, ईश्वर ना करे कि फिर तुम्हारे दर्शन हो। कितनी बेशर्म है कुल्टा कहीं की, आज इसने सारा मजा किरकिरा कर दिया। फिर मैनेजर को बुलाकर कहा, कामाक्षी की कविता नहीं जाएगी। मैनेजर ने आश्चर्यचकित होकर कहा, फॉर्म तो मशीन पर है, कोई हर्ज नहीं, फॉर्म उतार लीजिए, बड़ी देर होगी, होने दीजिए, यह कविता नहीं जाएगी। दोस्तों, कहानी का अंत यहीं पर होता है। आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद की कहानी रसिक सम्पादक। कहानी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर कहानी आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसी ही बेहतरीन कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद।